हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ और आज फिर एक नई रेसिपी शेयर करूँगी मैं आप सभी के साथ। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और आज मैं शेयर करूँगी chocolate milkshake. Chocolate milkshake बनाने के लिए एक लीटर दूध ली हूँ, ट्रोपोलाइट क्रीम ली हूँ, ये चॉकलेट सिरप मैं घर में बनाई हूँ, शक्कर ली हूँ, मैं डालते समय क्वांटिटी बता दूँगी। और ये ली हूँ मैं कोको पाउडर, और ये दो बिस्किट की पैकेट ली हूँ, डेयरी मिल्क ली हूँ। सबसे पहले हम बिस्किट को तोड़कर जार में डाल देंगे। ये सिंपल सी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिए और इसका टेस्ट देखिए। इंशाल्लाह इसका टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा। आपको अगर नहीं डालना है तो इसकी क्रीम निकाल सकते हैं बिस्किट्स की। आप इसमें कोई भी बिस्किट यूज़ करिए चॉकलेट वाली। कोको पाउडर डाल रही हूँ मैं टू टेबल स्पून, आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा भरने में कम है, जो इसमें बचा है मैं डाल दूँगी, टू टेबल स्पून हो जाएगा। इसमें डालेंगे अब हम शक्कर। शक्कर भी हम टेबल स्पून से ही डालेंगे, छः टेबल स्पून डालूँगी। आपको अगर ज़्यादा मीठा पसंद है तो थोड़ी सी ज़्यादा ऐड कर दीजिए, अगर कम मीठा पसंद है तो कम कर दीजिए। मैं यहाँ पर छः टेबल स्पून का इस्तेमाल कर रही हूँ, एक लीटर दूध का बना रही हूँ। अब इसे हम थोड़ा सा पीस लेंगे, फिर दूध ऐड कर देंगे। अगर ओरियो बिस्किट की आपको क्रीम निकालना है तो निकाल सकते हैं, यहाँ पर मैं निकाली नहीं हूँ। और ये ट्रोपोलाइट क्रीम निकाल रही हूँ मैं, हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा ले रही हूँ, मैं अंदाज से निकाल रही हूँ। आप यहाँ पर क्रीम के जगह पर वेनिला आइसक्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें मैं थोड़ा सा दूध डालकर पीसूँगी, थोड़ा थोड़ा कर कर दूध डाल रही हूँ, ज़्यादा डालूँगी तो बराबर पीसा नहीं जाएगा, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा कर कर पीस रही हूँ। और थोड़ा सा दूध डाल देंगे, फिर इसे मैं पीस लूँगी एक बार। इसमें हम डालेंगे चॉकलेट सिरप। पहले इसे मैं पीस कर फिर ऐड कर दूँगी इसमें चॉकलेट सिरप। अगर आपको बनाना नहीं आता, रेडीमेड चॉकलेट सिरप यूज़ करिए, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है चॉकलेट सिरप से। इंशाल्लाह मैं चॉकलेट सिरप बनाकर भी अपलोड कर दूँगी। और देखिए अभी हमारा हो चुका है ये पीस कर।
इसे आप छान कर भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा झाग दिख रहा है, अगर आपको पसंद नहीं है तो इसे छान कर यूज़ करिए, या फिर पहले ही निकाल कर डालिए। चॉकलेट में से क्रीम बाहर कर दीजिए और सिर्फ चॉकलेट यूज़ करिए। बॉर्बन बिस्किट से भी बहुत अच्छा बनता है मिल्क शेक। और ये मैं गिलास को सजाने के लिए ली हूँ और पतीले में ही मैं गिलास को उल्टा की थी और ये बिस्किट के टुकड़ों पर हम इसे रख देंगे तो ये चॉकलेट सिरप पे बिस्किट के टुकड़े चिपक जाएंगे और दिखने में भी अच्छा दिखेगा। अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों से शेयर करिए, रिश्तेदारों से शेयर करिए, कमेंट करिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये हमारा ग्लास हो गया है सजाकर। अंदर से मैं थोड़ा सा चॉकलेट सिरप से ग्लास को डेकोरेट कर रही हूँ। और ये हमारा ग्लास हो गया है अब सजाकर। अब निकाल लेंगे हम इसमें chocolate milkshake. और मेरी क्रीम भी बीट हो चुकी है। हम इसमें क्रीम का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप चाहो तो इसमें वनीला आइसक्रीम का इस्तेमाल करिए, उससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और ये डाल रहे हैं हम इसमें chocolate milkshake. अगर आपको कोको पाउडर नहीं डालना है आप इसमें कैडबरी डाल दीजिए। मैं यहाँ पर कैडबरी का इस्तेमाल डेकोरेट के लिए ही करूँगी। और अब मैं इसमें डालूँगी क्रीम। इसमें आप वनीला आइसक्रीम का भी इस्तेमाल करिए, टेस्ट बहुत अच्छा आता है उससे भी। और देखिए माशाल्लाह हमारे गिलास का लुक कितना अच्छा आते जा रहा है। ऐसे ही मैं दूसरे गिलास को भी डेकोरेट कर रही हूँ। अब क्रीम पे डाल रही हूँ मैं चॉकलेट सिरप। हम इस पर चॉकलेट सिरप डाल रहे हैं, दिखने में भी अच्छा दिखेगा, बच्चे भी खुश हो जाएंगे देखकर। टेस्ट तो इसका बहुत अच्छा है, आपको भी पसंद आएगा। और देखिए मैं एक कैडबरी के पीस रखी हूँ दो। और माशाल्लाह हमारा मिल्क शेक रेडी हो गया है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिए। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ़ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.